किसान आंदोलन के समर्थन में अमेरिकी पॉप स्टार रिहाना के ट्विट को लेकर काफी हंगामा हुआ उनके ट्विट के बाद देश में खेल जगत सी जुड़ी कई महान हस्तियों के अलावा कई अन्य लोगों ने भी ट्विट कर रिहाना को जबाब दिया था अब महाराश्री की उध्व ठाकरे सरकार ने सचीन कोहली समेट कई भारती शक्सियतों के ट्विट की जाज कराने की बात कही है दरसल कॉंग्रेस निताओं ने किसा नांदोलन पर रिहाना के ट्विट के जबाब में सचीन अजय देवगन लता मंगेशकर समित कई हस्तियों के ट्विट की शिकायत महाराश्री सरकार से की थी उनका आरोप था कि उन ट्विट्स में कुछ शब्द एक जैसे हैं जो शक पैदा करते हैं महाराश्री सरकार ने अब इसी मामली की जाज की आदेश्ट दे दिये हैं महाराश्र सरकार सेतारों के ट्विट की जाज करके इस निश्कर्स पर पहुँचने की कोशिश करेगी कि क्या इन सतारों ने ट्विट्स किसी के दवाव में आखर किये थे सचीन तेंदूलकर ने ट्विट कर कहा था कि भारत की संप्रुग्भुदा से समझोता नहीं किया जाएगा बाहरी ताकत दर्शक हो सकते हैं लेकिन भागिदार नहीं भारती नागरिक भारत के बारे में जानते हैं हम एक राश्टर के तौर पर एक जुट रहें कोहली ने किया था ट्विट टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली ने कहा कि और सहमती के इस वक्त में हम सभी एक जुट रहें किसान हमारे देश का एक अभिन हिस्सा है और मुझे यकीन है कि सभी पक्षों की बीच एक सोहार्टपुन समधान निकल जाएगा ताकि शान्ती हो और सभी मिलकर आगे बढ़ सके स्वर कोकिला लता मंगिशकर ने भी ट्विट करते हुए कहा था कि भारत एक गौरवशाली राष्ट है एक गौरानवित भारती होने के नाते मेरा पूरा यकीन है कि बतोर राष्ट हमारी कोई भी समस्या हो या परिशानी हम उसे सोहार्दपुन तरीके से जनहीत की भावना के साथ हल करने में पूरी तरह सक्षम है आपको बता दी कि कुछ ही दिनों पहले रिहाना ने CNN के एक लेख के साथ हैस्टेग फॉर्मर प्रोटेस्ट के साथ ट्विट किया हम इसके बारे में बात क्यूं नहीं कर रहे रिहाना के ट्विटर पर दस कडोर फॉलोवर हैं और उनके इस ट्विट को एक घंटे में हजारों लोगों ने रिट्विट कर दिया उसके बाद हंगामा मच गया रिहाना को जो करना था कर दिया लेकिन रिहाना की सच्चाई कहा जा रहा है कि ये है कि उन्होंने पैसे लेकर ये ट्विट किये थे और इसके बाद से जो हंगामा हुआ अब वो थमने का नाम नहीं ले रहा है कितनी सच्चाई है और आप इसे किस तरीके से देखते हैं जरूर बताएं बहुत सारे कमेंट करके सुझाओ दे, देखते रहें बेग स्क्रिन, सब्सक्राइब करें, वेल आइकन दबाएं